नमस्कार, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं कक्षा आठ के हिंदी के अध्याय नंबर दो की। हिंदी में पाठ संख्या दो, लाख की चूड़ियाँ। इस बहुत ही सुंदर कहानी है और इस कहानी के माध्यम से हम बहुत सारी चीज़ें सीखने वाले हैं। चलिए क्लास शुरू करते हैं और अध्याय संख्या दो NCERT के पाठ्यक्रम के अनुसार लाख की चूड़ियाँ। सारे गाँव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियाँ बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गाँव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहाँ से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियाँ होती रंग बिरंगी गोलियाँ जो किसी भी बच्चे का मन मोह लेती। तो यहाँ इस कहानी में लेखक अपने ननिहाल का, अपने मामा के गाँव का वर्णन करता है। कहता है कि मुझे वहाँ जाना बहुत अच्छा लगता था क्योंकि वहाँ एक बदलू नाम का आदमी था और वो उसे आ, हर रोज़ जो है वो सुंदर सुंदर लाख की गोलियाँ देता था, इसलिए उसको वहाँ अपने मामा के गाँव जाना बहुत अच्छा लगता था। वैसे तो मेरे मामा के गाँव का होने के कारण मुझे बदलू को मामा कहना, बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहता था, जैसा कि गाँव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। लेखक भी बदलू को बदलू उसके मामा के गाँव का था इसलिए उसको बदलू मामा कहना चाहिए, लेकिन वह उसे बदलू काका कहता था क्योंकि जो दूसरे बच्चे थे उस गाँव के वो उसे बदलू काका कहकर पुकारते थे, इसलिए वो भी उन बच्चों के साथ, लेखक भी उन बच्चों के साथ उसे बबलू काका पुकारने लगा। बदलू का मकान कुछ ऊंचे बना था। मकान के सामने बड़ा सा सहन था, एक वृक्ष का नाम, जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती जिसमें वह लाख पिघलाया करता, यानी लाख जो है वो भट्टी में, में पिघलाया जाता जिससे कि दूसरे उससे जो चीज़ें बनाई जा सकें। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती जिस पर लाख के मुलायम होने पर वह उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता, यानी जो लाख होता उसको पिघला करके और फिर थोड़ा सा ठंडा करके उससे चूड़ियों का निर्माण करता था। पास में चार छह विभिन्न आकार की बेलन नुमा मुंगेरियां रहती। लकड़ी का एक गोल गोल यंत्र जिसके ऊपर चूड़ियां आदि चढ़ाई जाती हैं गोल करने के लिए, ऐसा मुंगेरिया कहलाता है। तो मुंगेरियां रखी रहती जो आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती।
लाख की चूड़ियों का, चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। यानी पहले उन मुंगेरियों के ऊपर चढ़ा करके चूड़ियों को गोल करता, उनको चिकना करता और उसके बाद में एक एक करके चूड़ियाँ सारी बन जाती, तब उनके पश्चात वह उनका, उनके ऊपर रंग चढ़ाता था। बदलू यह कार्य सदा एक ही मच्छिए पर बैठकर किया करता था। मच्छी यानी एक छोटी खाट के ऊपर, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में उसका हुक्का रखा रहता, जिसे वह बीच बीच में पीता रहता। गाँव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लल्ला कहा करता और मेरे पहुँचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता, यानी एक छोटी मचिया जो है वो लेखक के लिए भी मंगा देता था। मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ क्षण चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन न होकर के किसी नव वधू का, वधू की कलाई हो। यानी बेलन के ऊपर चढ़ा करके उसको निहारता रहता था, जैसे कि ये कि जब इसको कोई नव वधू पहनेगी तो वो कैसे लगेगी, ऐसा वो शायद महसूस करता। बदलू मनिहार था, चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पैसा था। पैतृक होता है जो अपने पिता से मिला हो, यानी कि उसके परिवार के जो बुजुर्ग, बड़े बुजुर्ग हैं, वो जो व्यवसाय करते हैं वही व्यवसाय पैतृक होता है। जैसे कोई व्यक्ति कृषि करता है और उसके दादा परदादा सभी कृषि करते थे तो कृषि उस व्यक्ति का पैतृक पैसा हो जाता है, पैतृक व्यवसाय हो जाता है। पैसा यानी व्यवसाय और पैतृक जो हमें अपने पूर्वजों से प्राप्त होता है। और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत थी। उस गांव में तो सभी स्त्रियां उसकी बनाई हुई चूड़ियां पहनती ही थीं। आसपास के गांव के लोग भी उससे चूड़ियां ले जाते थे, परंतु वह कभी किसी चूड़ियों के पैसे वस्तु विनिमय अर्थात वस्तुओं का आदान प्रदान करना, यानी वो जो चूड़ियाँ बेचता था उसके बदले धन नहीं लेता था, बल्कि उसके बदले अनाज आदि लेता था। यानी वस्तु विनिमय होता है कि वस्तुओं का आदान प्रदान करके जो व्यापार या व्यवसाय किया जाता है। तो अभी तक उसका वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उससे चूड़ियाँ ले जाते थे, यानी अनाज के बदले वो चूड़ियाँ बेचता था। बदलू स्वभाव से बहुत सीधा था। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी विवाह के अवसरों पर वह अवश्य जिद पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे कोई उससे मुफ्त चूड़ियाँ ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता। कसर निकालना यानी कमी पूरी करना, कसर निकालना कमी पूरी करना।
आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मुझे याद है मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए, यानी बहुत मुश्किल से माना वो। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता है कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो मिलते सो अलग। पगड़ी यानी सिर पर बांधा जाने वाला एक कपड़ा होता है लंबा चौड़ा, जैसे साफा वगैरह होता है, इस तरह का, उसको पगड़ी कहते हैं। यदि संसार में बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियों से। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियां दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुड़ उठता और कभी कभी तो दो चार बातें भी सुना देता था। यानी कांच की चूड़ियां उसको पसंद नहीं थी। मुझे तो वह घंटों बातें, मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता। कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में और कभी यूं ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं, तो वह उत्तर देता, शहर की बात और है लाला, वहाँ तो कुछ सभी कुछ होता है। वहाँ तो औरतें अपने मर्द का हाथ, मर्द जो शब्द है ये मर्द से बना है और जैसे ग्रामीण भाषा में इसको मर्द कह दिया, तो औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़कों पर घूमती भी हैं और फिर अब उनकी कलाई नाजुक होती है ना, लाख की चूड़ियाँ पहने तो मोच न आ जाए। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता। जिन दिनों उसकी गाय के दूध होता वह सदा मेरे लिए मलाई बचा कर रखता और आम की फसल में तो मैं रोज ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता। परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता था वह यह था कि लगभग रोज ही वह मेरे लिए एक दो गोलियां बना देता था। मैं बहुधा, बहुधा होता है बहुत बार, मैं बहुत बार हर गर्मी आ, बहुत बार हर गर्मी की छुट्टी में अपने मामा के यहाँ चला जाता। बहुधा यानी आप कह सकते हैं लगभग हर बार। और एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता। परंतु दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहाँ गया होऊंगा, तभी मेरे पिताजी की एक दूर के शहर में बदली हो गई थी और एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गांव नहीं जा सका। तब लगभग आठ दस वर्षों के पश्चात जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई थी। अतः गांव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान न आया। इस बीच मैंने देखा कि गांव में लगभग स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहनने पहने हैं। विरले, विरले होता है कोई कोई, विरले ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियां देखी। तब एक दिन सहसा, सहसा यानी अचानक, तब एक दिन मुझे अचानक बदलू का ध्यान हो आया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूटकर उसकी कलाई में घुस गई।
और उससे खून बहने लगा। मेरे मामा उस समय घर पर न थे, मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया और मैंने सोचा कि उससे मिल आऊँ। अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के नीचे खाट पर लेटा था। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा। नमस्ते भैया। उसने मेरी नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया। परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा। मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियाँ बनवा कर ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया। बदलू भी चुप रहा, मानो वह अपने स्मृति पटल स्मृति पटल यानी याददाश्त, स्मृति पटल पर अतीत अतीत होता है जो बीत गया है वह समय, अतीत के चित्र उतार रहा हो। आओ आओ लल्ला बैठो, बहुत दिन बाद गांव आए। हाँ, इधर आना नहीं हो सका काका, मैंने चारपाई पर बैठते उत्तर दिया। कुछ देर फिर शांति रही। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, न तो मुझे उसकी मचिया ही नजर आई और न ही भट्टी। आजकल काम नहीं करते काका? मैंने पूछा। नहीं लल्ला, काम तो कई साल से बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब तो। गांव-गांव में कांच का प्रसार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, मशीन युग है। मशीन युग है न यह लल्ला, आजकल सब काम मशीन से होता है। खेत भी मशीन से जो जोते जाते हैं और फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है वह लाख में कहाँ संभव है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है। मैंने कहा, नाजुक तो फिर होता ही है लल्ला। कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके हाथों पर और माथे पर नसें उभर आई थी। जाने कैसे उसने मेरी शंका भांप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है। फसली खांसी यानी मौसमी, एक मौसम के दौरान ही है और उसके बाद में ठीक हो जाएगी ऐसा। यदि महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा। मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। मैं देर तक सोचता रहा कि इस मशीन युग ने कितने हाथ काट लिए हैं, अर्थात पता नहीं कितने लोगों को बेरोजगार कर दिया है। कुछ देर फिर शांति रही जो मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल अब कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लल्ला, बहुत अच्छी है, उसने लहक कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो, लल्ला के लिए आम तो ले आओ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, मुखातिब यानी मेरे तरफ मुंह करके बोला, माफ़ करना लल्ला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया था। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने तो तुमको।
मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद हो आए जब वह मेरे लिए मलाई बचा कर रखता था। गाय तो अच्छी है ना काका, मैंने पूछा। गाय कहाँ है लल्ला? दो साल हुए बेच दी। कहाँ से खिलाता? इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में ढेर सारे आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊँगा, मैंने कहा। वाह वाह, वह हंस पड़ा। शहरी ठहरे ना, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इससे चौगुने आम एक वक्त में खा जाता। वक्त यानी वक्त, समय, एक बार में। तो ये जो है वक्त शब्द जो है वक्त का एक बिगड़ा हुआ रूप है वक्त। चौगुने, चार गुने चार गुने आम खा जाता था। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी लल्ला को चार पाँच आम छांट कर दो, सिंदूरी वाले देना, देखो लल्ला कैसे हैं, इसी साल यह पेड़ तैयार हुआ है। रज्जो ने चार पाँच आम अंजुली में लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियां बहुत ही फब रही थी, फब रही थी यानी जच रही थी, सुंदर लग रही थी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यह आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने पैसे देकर मुझसे मुझे दे रहे थे। मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला आया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी थी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा न था कि आसानी से टूट जाए। तो बहुत ही सुंदर कहानी थी ये, और इसके लेखक हैं कामतानाथ। अब लेखक का इस पाठ में नाम क्या है, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है और आप ज़रूर कमेंट करके बताएंगे कि ये प्रश्न का उत्तर क्या है। इसी पाठ में आया है और उम्मीद है ये कहानी बड़ी अच्छी लगी होगी और इसके अगली क्लास में हम इसके जो है प्रश्नोत्तर अभ्यास के प्रश्न करेंगे। आप इसको अच्छे से पढ़िए और इसमें कौन-कौन से प्रश्न बन सकते हैं वो अपने आप अपनी तरफ से बनाइए, यही आपके लिए होमवर्क रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।